तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर किसी भी जातक के लगन चार्ट में छठे घर में बुध वक्री हो तो इसका क्या प्रभाव रहेगा। देखिए, छठे घर में बुध वक्री है तो हमेशा ही ये आपको खराब परिणाम नहीं देगा, लेकिन आपके लगन चार्ट पर ओवरऑल डिपेंड करता है कि यहाँ पर बुध के परिणाम अच्छे होंगे या फिर खराब होंगे। लेकिन उतने अच्छे भी परिणाम बुध के यहाँ नहीं होंगे, पर एक मिश्रित परिणामों की आप उम्मीद यहाँ कर सकते हैं। तो अब जब बुध छठे घर में आ रहा है तो आपको यहाँ पे क्या बातें ध्यान रखनी है, कौन-कौन से रिजल्ट आपको कितनी मात्रा में मिलने वाले हैं। बुध छठे घर में आ रहे हैं तो आप अगर कोई भी काम कर रहे हैं और आपके कुछ क्लाइंट्स बनते हैं वहाँ पे, या आपके बहुत ज़्यादा क्लाइंट बनते हैं, कितने भी बनते हो, तो उन क्लाइंट्स को आप ठीक तरह से हैंडल नहीं कर पाएंगे, या फिर वो आपको जो पेमेंट करेंगे वो पेमेंट आपके लिए कम ही रहेगी हमेशा, या वो आपके लिए पर्याप्त नहीं रहेगी। तो कुछ ना कुछ आपको पेमेंट के इश्यूज रहेंगे। इसी तरह से आपका कोई भी काम है तो वहाँ पे आपको जो देखने वाले या जो आपका सामान पूछने वाले तो बहुत लोग आ जाएंगे, यानी क्लाइंट्स आएंगे तो बहुत सारे, पर वो लोग आपका जो सामान है वो खरीद नहीं पाएंगे। तो कुछ ना कुछ इस प्रकार की कमी आपको देखने को मिलेगी, जहाँ पे आपके शॉप है अगर तो आपकी शॉप पे काफ़ी सारे लोग आते हैं, लेकिन आपका वो सामान नहीं खरीदते और बदले में वो आपका टाइम बहुत ज़्यादा ख़राब करते हैं। इसी तरह से आपका जो क्लाइंट्स होंगे वो बार-बार आपको डिस्काउंट के लिए बोलते रहेंगे या वो आपको बहुत ही कम पे करना चाहेंगे। या ऐसा भी हो सकता है जो क्लाइंट आपके पास आएंगे वो फाइनेंशियली उतने स्ट्रोंग ना हो और कभी-कभी आपको उनको बहुत बड़े-बड़े डिस्काउंट भी देने पड़े। तो इससे बिजनेस का लॉस होना या बिजनेस ना चलने की प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। इसी तरीके से आप कोई भी अगर बिजनेस करते हैं तो उसमें पार्टनरशिप को लेके काफ़ी सारे इश्यूज आ सकते हैं। अब बुध आपके छठे घर में अगर वक्री है तो आप जिस वर्क प्लेस पे काम कर रहे हैं वहां पे आपको लोग समझ नहीं पाएंगे इजीली। इसका रीज़न ये है कि आप अपनी बात को ठीक तरह से एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे, आप दूसरे लोगों को अच्छी तरह से अपनी बात को समझा नहीं पाएंगे। तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा एफर्ट, यहाँ पे कुछ अलग से आपको करना पड़ेगा, थोड़ा एफर्ट आपको लगाना पड़ेगा। और आप एक बार रिहर्सल ज़रूर कर सकते हैं अगर आपको कोई भी प्रकार की दिक्कत आ रही है कार्यों में, तो वहाँ पे आप थोड़ा सा अपना रिहर्सल करके देख सकते हैं या माइंड का थोड़ा अधिक यूज कर सकते हैं या किसी की सलाह ले सकते हैं। अब बुध यहाँ पर आपके हैं तो निश्चित ही आपका जो डेली का काम है, जो डेली का वर्क है, आपकी डेली की जो इनकम है वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होगी। इस वजह से, क्योंकि आपके जो लोग हैं, अगर आपका कोई क्लाइंट बनता है तो वो आपके पेमेंट नहीं आएगी, या फिर आप कहीं भी काम कर रहे हैं कहीं दूसरी जगह पे या कोई दूसरे आप बिजनेस में हैं, किसी को आप सपोर्ट करने को देख रहे हैं, तो वहाँ पे आप ठीक तरह से सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। इसी तरह से आपकी जो डेली रूटीन है, आपके जो डेली के जो खर्चे हैं लाइफ के, उनको मैनेज करने में आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो सकती है।
तो एक तरह से देखा जाए तो अब बुध आपकी कुंडली में जिन भावों के भी स्वामी होंगे, उन भावों को लेकर या उन भावों के कार्यों को लेकर आपको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा और उन भावों के अच्छे रिजल्ट प्राप्त करने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। बुध यहाँ पर है तो आपको स्पीच से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। हालाँकि आपके पास पूरी पावर होगी, आपके पास बुद्धिमत्ता भी होगी, आपके पास सब कुछ होगा, विवेकशीलता भी होगी, इंटेलिजेंस भी अच्छा होगा, लेकिन आपको यहाँ पे जो आप काम करेंगे, जो भी अपना परफॉर्म करेंगे आप काम के द्वारा, उससे उतनी ज़्यादा प्रशंसा नहीं मिलेगी, क्योंकि लोग आपको समझने में काफ़ी ज़्यादा देरी कर देंगे और आपको उचित परिणाम नहीं मिल पाएंगे। तो हो सकता है कुछ आपको यहाँ पे डिले परिणाम भी मिले, काफ़ी देरी से आपको परिणाम देखने को मिले। तो इस प्रकार के काम आपके कुछ डिले हो सकते हैं, जैसे कि आपका कोई भी ऐसा काम आप कर रहे हो, कोई परफॉर्मेंस आप दे रहे हो कहीं पे, तो बुध यहाँ से फिर बारहवें घर को भी देख रहे हैं। बारहवें घर को जब ये देखते हैं तो अगर आप आर्टिस्ट हैं तो आप अपनी आर्टिस्टिक जो कला है उसकी वजह से कोई बहुत ज़्यादा पहचान नहीं बना पाएंगे। इसी तरह से आपको कुछ कान से रिलेटेड इश्यू हो सकते हैं, सुनने से संबंधित इश्यू हो सकते हैं और कभी-कभी बोलने से संबंधित भी इश्यूज हो सकते हैं। इसी तरह से आपको यहाँ पे जो आपकी वाणी है वो प्रॉपर तरीके से बाहर नहीं निकलेगी, हालांकि अंदर सब कुछ आप विचार जरूर करेंगे, तो वाणी से रिलेटेड भी कई बार इश्यूज आ जाते हैं। इसके अलावा आप जब कोई बहुत बड़ी सभा में या कोई बहुत बड़ी जगह जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग होंगे, वहाँ पर अगर आप कोई स्टेज वगैरह पे कोई भाषण दे रहे होंगे या बोलने को आपको बोला जाएगा तो आपको काफ़ी ज़्यादा डर लगेगा या आपके पैर कांप जाएंगे, इस प्रकार के बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन अगर आपको ये बोला जाए कि आप एकांत में जाके कुछ भी आप ऐसा करें तो आप कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के आप अपने आप को थोड़ा सा ज़्यादा सोशल बना के, आप ज़्यादा समूह में रह के और कुछ इस प्रकार के काम करके आप अपने आप को सुधार सकते हैं। तो बुध यहाँ पर जनरली है तो आपको फाइनेंस से रिलेटेड इश्यूज रह सकते हैं, आपको धन को मैनेज करने और डेली वर्क लाइफ को मैनेज करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आ सकती हैं। इसी तरीके से प्रोफेशनल लाइफ को भी ये प्रभावित करेंगे, क्योंकि छठा घर हमारे प्रोफेशन का है, ये हमारे जो जहाँ पे हम काम करते हैं उस उस स्थान से संबंधित है। तो यहाँ पे वैसे तो टेंथ हाउस प्रोफेशन का है, पर छठा घर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये आपका वर्क प्लेस है। तो वर्क प्लेस पर आपको हमेशा अच्छा काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पूरे अच्छे तरीके से अपना पूर्ण प्रदर्शन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन सब बातों का आप लोगों को ध्यान रखना होगा जब भी बुध आपका छठे घर में वक्री होगा।